मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय शनिवार को बिलासपुर के एक निजी होटल में आयोजित जिला उद्योग संघ बिलासपुर के स्वर्ण जयंती समारोह में शामिल हुए। बता दें कि बिलासपुर जिला उद्योग संघ का स्वर्णिम इतिहास रहा है। इस संगठन के अध्यक्ष की ज़िम्मेदारी संभालने वाले लोगों ने अपने कुशल नेतृत्व के साथ पारिवारिक वातावरण में सभी को साथ लेकर चलने में सफलता हासिल की है, जिससे ये संगठन अविभाजित मध्य प्रदेश के समय से ही बिलासपुर के औद्योगिक विकास में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता रहा है।
आप सभी chattisgarh की अर्थव्यवस्था के विकास के इंजन हैं। chattisgarh की अगर विकास की बात करते हैं तो आप लोगों का योगदान उसमें बहुत बड़ा रहने वाला है। और यहाँ पर chattisgarh में उद्योग धंधा फलीभूत हो, उनको हर तरह का सुविधा हो, इसलिए हम लोगों ने सिंगल विंडो सिस्टम 2.0 लागू किया है, जिससे आप लोगों को अनेक विभागों का चक्कर लगाना नहीं पड़े, व्यर्थ में समय की बर्बादी मत हो, इसका हम लोगों ने ख्याल किया है। और आप सब लोगों को मालूम है कि हमारे देश के जो यशस्वी प्रधानमंत्री हैं श्री नरेंद्र मोदी जी, पिछले 10 वर्षों में वर्ष 2014 से लेकर 24 तक के अपने 10 साल के कार्यकाल में अपनी सूझबूझ के कारण हमारे देश को आर्थिक क्षेत्र में जो 14 के पहले 11वें स्थान पर था, उसको पांचवें स्थान पर लाके खड़ा कर दिया है। और जब तीसरी बार वो प्रधानमंत्री आप लोगों के आशीर्वाद से बने हैं तो उनका संकल्प है कि आने वाले पांच वर्षों में इस देश को आर्थिक क्षेत्र में विश्व में तीसरी सबसे बड़ी ताकत बनाना है। और इसमें भी आप लोगों का बहुत बड़ा योगदान रहने वाला है। और हमारे प्रधानमंत्री जी का इस संकल्प है आने वाले दो तक इस देश को विकसित भारत के रूप में खड़ा करने का, उसमें भी आप लोगों का बहुत सहयोग अपेक्षित है। और इसके लिए हम लोगों को विकसित chattisgarh भी बनाना पड़ेगा और इसके लिए नया हम लोग विकसित chattisgarh विजन डॉक्यूमेंट तैयार कर रहे हैं। पिछले कई महीने से लगातार विभिन्न क्षेत्रों में विभिन्न वर्गों से सबसे बैठकर सलाह मशविरा करके विकसित chattisgarh विजन डॉक्यूमेंट जो कि आने वाला एक नवंबर को इस प्रदेश के स्थापना दिवस के दिन लॉन्च होने वाला है, वो करने वाला है, करने वाले हैं। और विकसित chattisgarh के लिए आप लोगों का भी बहुत बड़ा योगदान होने वाला है। नई व्यापार उद्योग नीति भी हम लोग ला रहे हैं, उसकी भी अच्छी तैयारी हो रही है और नई उद्योग नीति का भी लॉन्चिंग हम लोग एक नवंबर को chattisgarh प्रदेश के स्थापना दिवस के दिन करने वाले हैं। और मैं आश्वस्त करना चाहूंगा सभी हमारे यहाँ पर उद्योग जगत के बंधुओं से, हमारे व्यापारी बंधुओं से कि chattisgarh की सरकार जितना सुविधा आप लोगों को दे सकती है उतना देगी। लेकिन मैं आग्रह करना चाहूंगा कि chattisgarh में बहुत स्कोप है उद्योग धंधे का, काहे कि chattisgarh खनिज संपदा से भरपूर है। यहाँ पर कोयला प्रचुर मात्रा में है, लोह अयस्क है, हीरा, सोना, टीना सब कुछ है। लिथियम का भी भंडार हमारे chattisgarh में मिला है। वनोपज भी भरपूर है। आज सौ से ज्यादा तरह के वनोपज हमारे प्रदेश में हैं। तो इस तरह से उद्योग धंधे के बहुत स्कोप हैं। आज हम जिस क्षेत्र से आते हैं, जशपुर, उधर टमाटर की बहुत खेती होती है। हमारा बस्तर में इमली बहुत है, चिरौंजी है। तो आप सब लोगों से हम ये भी आग्रह करना चाहेंगे कि हमारे जो वनोपज हैं, जो कृषि के उपज हैं, उनका कैसे वैल्यू एडिशन हो, उसके भी आप सब लोग चिंता करेंगे, ताकि इस आदिवासी बाहुल इस प्रदेश में उनका भी भला हो। ये सब आप लोग कर सकते हैं, आप लोगों के हाथ में वो हुनर है, वो ताकत है। आज के उस अवसर में मैं आप सब लोगों से ये आग्रह करना चाहूंगा। और आदरणीय हरीश केडिया जी कुछ बात बोले हैं, बिजली की समस्या अभी जरूर है।